रसगुल्ले खाने तो सबको पसंद होते हैं, स्पेशली मुझे तो बहुत ज़्यादा ही पसंद है। <laughs> तो यार मैंने सोचा कि अगर मैं बाहर से लूँगी तो यार महंगा बहुत है, इसीलिए घर पे बनाऊँगी और भर भर के खाऊँगी। <laughs> तो यहाँ ना मैंने आधा लीटर मतलब मिल्क लिया है, वो पैकेट वाला ही लिया है और उसे बॉईल करने रख दिया है। अब यहाँ पे मैंने एक कप पानी लिया है, उसमें थोड़ा सा चुटकी भर साइट्रिक एसिड डाला है, जितना आपको दिख रहा है ना उतना ही डालना है बस। और उसके बाद ना उसे बगल में रख देना है, वो अपने आप डिज़ोल्व हो जाएगा। और जैसे ही दूध में उबाल आ जाए ना, आपको यही साइट्रिक एसिड वाला जो पानी है वो बारी बारी से डालना है और डालते रहना है बहुत ही आराम आराम से। तो यहाँ मैंने हल्का सा डाला, फिर चलाया, फिर डाला, फिर हल्का सा चलाया। तो ऐसे करते करते क्या होगा ना कि जो दूध है वो फटना शुरू हो जाएगा और एक बार में डाल दोगे तो फिर मज़ा ही नहीं आएगा, वो बहुत ही कड़ा कड़ा सा हो जाएगा। तो जितना बनाया था उतना ही डालना है और नहीं डालना है। और उसके बाद आपको कोई एक मलमल का कपड़ा लेना है और उसके बाद उसको छान लेना है, जितना पानी है वो निकल जाएगा और छेना कपड़े में आ जाएगा। अब इसको अच्छे से निचोड़ लेना है जिसमें कि सारा पानी निकल जाए। और मैं इसे टांग दे रही हूँ खिड़की पे। <laughs> सब साफ़ किया था इसलिए कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप भी कहीं साफ़ जगह इसको टांगना जिसमें इसका एक एक बूंद करके सारा पानी निकल जाए। और बस फिर मस्त वाले रसगुल्ले बनाते हैं। तो यहाँ मैंने रख दिया है, नीचे पानी टपकेगा तो मैंने यहाँ पे एक बोल रख दिया है, तो यहाँ पे सारा पानी उसी के अंदर गिरेगा। अब यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है ना कि हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप पानी और एक कप चीनी ली है और इससे बस और बस ऐसा किया है कि बस चीनी मेल्ट हो जाए। उसके बाद ना ठंडा करके इसको फ्रिज में रखा है मैंने, जिसमें एकदम चिल्ड सा हो जाए। अब क्या करना है ना, जो हमारा छेना था वो एक घंटे बाद मैंने निकाला है वहाँ से, ऊपर से उतार लिया है मतलब, और उसको खोला है और इसका सारा पानी निकल गया है। तो अब मैं इसको पहले उंगलियों की हेल्प से और फिर उसके बाद ना हथेली की हेल्प से ना मैं इसको अच्छे से एकदम बारीक बारीक सा कर लूँगी, जिसमें लगे ही नहीं कि किसमें दाना भी है बिल्कुल भी। और बस ऐसे ही करते रहना है, लेकिन बहुत ही दम नहीं लगानी है, नहीं तो इसका सारा जितना तेल है ना, जितना आपका इसका बटर है वो सब निकल जाएगा <laughs> और फिर कुछ भी मज़ा नहीं आने वाला। तो इसलिए आपको वो मेंटेन रखना है और बहुत ही आराम आराम से इसे मलना है। जैसे ही आपको लगने लग जाए कि हाँ ये स्मूथ डो बन गया है, आप इसकी गोल गोल सी लोई बना के देखो और अगर ये बॉल अच्छी बन रही है तो बस फिर तो काम बन गया। लेकिन यहाँ मेरा एक्सपेरिमेंट ये था कि मुझे ना इसमें कलर डालना था। मैंने कभी कलर वाला नहीं बनाया क्योंकि मुझे लगता है यार कलर वलर क्या खाना है, नॉर्मल खाओ। तो यहाँ पे मैं देख रही थी कि मैंने येलो कलर मेरा फेवरेट है ना, तो मैंने येलो कलर ही चुना और येलो कलर का मैं बनाने को चल दी। तो मैंने यहाँ येलो कलर पता है ड्राई जो आता है ना पाउडर फॉर्म में, वो यहाँ यूज़ किया है और उसके बाद इसकी लोइयाँ बना ली हैं बढ़िया बढ़िया सी। अब पकाने के लिए ना चाशनी बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक कप भर कर डाली है चीनी और सात आठ कप समझ लो पानी पड़ा है इसमें खूब भर भर के, क्योंकि हमें पकाना है और इसी से ही ना क्या होगा ना, डूब जाएंगी ये सब अच्छे से और जलेंगी नहीं। तो यहाँ पे मैंने सारे जितने थे ना वो डाल नहीं पाई, एक गिर गया कहीं बाजू में, तो मतलब पंद्रह बन गए थे इससे, बन जाते लेकिन चौदह समझो चौदह ही हैं, फोर्टीन बने हैं। और मैंने टेन मिनट्स इसको हाई फ्लेम पे पकाया है बिल्कुल। और अगर आपको लगे टेन मिनट्स में नहीं पकाए तो आप फिफ्टीन मिनट्स तक भी जा सकते हो पकाने। और उसके बाद आप जब ढक्कन देखोगे ना खोल के तो यार इतने फूले फूले मिलेंगे ना। लेकिन यहाँ पे जो एक्सपेरिमेंट था वो गड़बड़ हो गया है। येलो कलर यार पानी में उतर आया पूरा और इस पर तो सफ़ेद ही सफ़ेद लग रहा है, समझ ही नहीं आ रहा है क्या हुआ है। अब मुझे लगता है लिक्विड कलर से बनाना पड़ेगा, लेकिन हाँ ये बनकर मस्त तैयार हुए हैं। खाओ पियो मज़े करो।